मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोस के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Kavita's Creativity को और बेल आइकन दबाना भी ना भूलें ताकि आगे आने वाले सारे वीडियोस आपको सबसे पहले मिल पाए।
Hi guys, welcome to the vlog. तो आज का vlog शुरू हो रहा है स्कूटी से। जी हाँ, तो आज जो है सुबह हमने ब्रेकफास्ट कर लिया था, मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाई। और ब्रेकफास्ट में हमने किया था मटर के पराठे और चाय पी थी। और हम निकल आए जल्दी में क्योंकि अब हमारे को लग रहा है कि जो है इस मंथ के एंड तक हमें सारी तैयारियां बिल्कुल फाइनल रखनी है, क्योंकि फेब्रवरी में मेरे मामा के बेटे की शादी, बेटी की शादी है। Then उसके बाद एक दिन हमारे घर में एक पूजा है और एक आध मतलब फेब्रवरी में हमें लग रहा है कि नहीं काम हो पाएंगे बिल्कुल भी। तो फेब्रवरी कार्ड्स बांटने हैं तो हम उसे काउंट नहीं कर रहे हैं। तो ब-, मतलब कि by the end of this month हमको सारा काम कंप्लीट करना है। और आज हम जा रहे हैं चूड़ा लेने, मतलब मेन हमारा मोटिव है कि आज चूड़े का काम ख़त्म करना है और जो छोटे-मोटे काम आप होते हैं वो तो हम आपके साथ शेयर करते ही रहेंगे। तो मौसम का ये है कि आज कल रात को जो है बहुत बारिश हुई है और उस वजह से मौसम काफ़ी सुहावना हो गया है। तो अभी बस हम निकल रहे हैं शॉपिंग करने के लिए, तो आपके साथ शॉपिंग शेयर करते हैं और जो भी होता है चलिए फिर चलते हैं।
तो गाइस सबसे पहले हम आए हैं प्रीतम दास ज्वेलर्स जो दयालबाग में है उनके यहाँ। तो यहाँ से हमने लिए टो रिंग्स, इसके अलावा पायल। एक्चुअली में हमने दीनदयाल पे देखा था बट हमें पसंद नहीं आए थे, उनके पास टो रिंग्स की बहुत ज़्यादा अच्छा कलेक्शन नहीं था। तो यहाँ पे हमें काफ़ी अच्छे मिले और पायल भी काफ़ी अच्छी मिल गई। तो घर जाके मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो गाइस इसके बाद हम लोग आ गए थे नीतू कलेक्शन पे, जो नीतू मैचिंग सेंटर ना, वहाँ से हमें कुछ चीज़ें लेनी थी मैचिंग की, तो बस वो चीज़ें हम देख रहे थे। तो ये छोटे-छोटे काम है ना, होते ही हैं, मतलब चलते ही रहेंगे एंड तक। तो हर बार सोचते हैं कि कुछ काम <laughs> कम होंगे बट <laughs> ये सब चलता ही रहता है। ये मैं कल लेके आई थी, वो कलर में कुछ प्रॉब्लम थी तो आज फिर कलर चेंज करके लिया और कुछ और सामान लिया। और उसके बाद हम आ गए हैं पास में ही शाइन कलेक्शन है, जहाँ से हम बॉयज़ के कपड़े लेते हैं। तो हमको जो भाइयों की ड्रेसेस लेनी थी हम वो लेने के लिए आए थे, मतलब वो हमें उन लोगों की तरफ से लेनी थी। तो बस हम यहाँ पे वही देख रहे थे। और इनका बहुत अच्छा है, मतलब अगर आप आगरा में और आपको बॉयज़ के लिए कलेक्शन देखना है तो आप ज़रूर आ सकते हो। मतलब हम तो यहीं से शॉपिंग करते हैं और काफ़ी अच्छा खासा डिस्काउंट भी देते हैं हमको, और साथ ही साथ वैरायटी भी बहुत अच्छी है और चेंज का भी ऑप्शन बहुत अच्छा है। मतलब आप दो महीने बाद भी चेंज कर सकते हो अगर आपका पीस जो है यूज्ड नहीं हुआ है या कोई भी इशू है साइज़ में। तो यहाँ पे बस हम वही सब देख रहे थे। तो गाइज़ इसके बाद हम लोग आ गए हैं कमला नगर में। ये भारती लेडीज़ कॉर्नर था, वहाँ से हमने आ, कुछ जो क्लेचर्स थे वो देखे, यानी कुछ मेकअप का जो छोटा मोटा क्लेचर ही बेसिकली मुझे लेना था, हेयर एसेसरीज देखी हमने। और इसके अलावा हम ताराचंद गोटे वाले पे गए थे, वहाँ से हमें एक लेस लेनी थी, वो हमने ली। कन्हैया राम दाताराम से हमने अपने जो प्रिंटिंग के लिए एनवलप दिए हुए थे वो पिक किए। तो ये छोटे छोटे काम थे जो कि मैंने vlog में ऐड नहीं किए। और इसके बाद हम आ गए हरीश क्लॉथ सेंटर पे, हमें लेनी थी बेड शीट्स। तो मम्मी बहुत दिन से हमें कह रही थी कि बेडशीट का काम भी फिनिश करो, बेडशीट लेके आओ। तो बस हमने सोचा कि आज हम सामने से निकले थे तो यहाँ से ले लेते हैं। मुझे कलेक्शन थोड़ा सा कम पसंद आया। अगर आप संजय प्लेस में रजनी स्टोर पे जाओगे ना, तो मैंने अपनी शादी के टाइम पे वहाँ से ली थी, मुझे वहाँ का कलेक्शन थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगा था, टू बी वेरी फ्रैंक। तो यहाँ पे बस मैं देख रहे थे हम लोग, लेकिन हमारे पास ऑप्शन नहीं था। संजय प्लेस में वो शॉप बंद थी और फिर हमको ये था कि आज हमें ये कंप्लीट करना ही है, तो हमने को जो बेस्ट लगा हमने ले लिया। तो यहाँ पे बस हम बेडशीट्स देख रहे हैं, एसी क्विल्ट जो भी हमें लेना था वो हमने यहाँ से लिया। तो गाइज़ हम लोग आ गए थे कपड़ा मंदिर पे, और कपड़ा मंदिर से हमने ये जो रेमंड के सूट पीसेस होते हैं वो लिए थे, जो कॉम्बो आता है वो लिया। और उसके बाद हम लोगों को लग गई थी अब तक बहुत भूख, क्योंकि हमने बस लंच करके हम लोग निकल गए थे। तो सामने ना ये पकौड़े की शॉप थी, मतलब वहाँ पे पकौड़े बन रहे थे, तो वहाँ से हमने जो है मिर्ची का और प्याज का और ब्रेड पकौड़ा खाया। सर्दी में गरम गरम पकौड़े खा के बिल्कुल मज़ा आ गया। हमारे पास इतना टाइम नहीं था कि हम बैठ के कहीं प्रॉपर खा सके, तो बस हमने स्ट्रीट फूड ही इंजॉय किया। तो बस काफ़ी काम हमारे फिनिश हो चुके थे, ऑलमोस्ट रात भी हो गई थी। तो अब इसके बाद हम लोग आ गए थे खंदारी पे, गर्ली मार्ट है, इनका इंस्टाग्राम पे पेज था। तो मेघा ने देखा था कि इन पे चूड़े की काफ़ी अच्छी वैरायटी है, तो हमें ये था कि इस बार हमको चूड़ा थोड़ा देख के लेना है, क्योंकि मैंने चूड़ा ऑनलाइन मंगाया था। ऑल्दो मेरा चूड़ा अच्छा है, बट हमको ये था कि हम मेघा के साइज़ का इशू थोड़ा सा रहता है, क्योंकि उसके हाथ पतले हैं, तो फिर हमें लगा कि इस बार देख के ही लेंगे। तो बस यहाँ पे वो चूड़े हमें दिखा रहे हैं, और साइज़ का देखो बहुत इशू था, इसको 2.2 साइज़ आ रहा था। तो फिर वही वो बोल रहे थे बहुत कम वैरायटी थी उसके साइज़ में, तो जो भी हमको मिला बस हमने उसमें से ले लिया। तो बस यहाँ पे हमने फाइनली आज चूड़े का काम भी ख़त्म कर लिया। और ये पंजाबी चूड़े गाइस बहुत सुंदर लगते हैं।
तो गाइज़ हम लोग आ गए थे शॉपिंग करके और आज हमने काफ़ी काम निपटाया, मतलब काफ़ी। हम लोग निकले थे तीन बजे और ऑलमोस्ट सवा नौ बजे हम घर पे आए हैं। तो छः सात छः घंटे लगातार बाहर और काफ़ी काम निपट गए। मतलब लगा कि हाँ एक फ्रूटफुल डे था आज का, मतलब shop in terms of shopping. मतलब कोई कोई दिन ऐसा होता है ना कि आपके काम ही पूरे, मतलब आप जाते हो उस मूड से हो बट हो नहीं पाता। कल का दिन वैसा ही था, कल हम गए थे बट हमारे इतने काम नहीं निपट पाए थे, बट आज हमारे काफ़ी मेन मेन काम जो है कंप्लीट हो गए। तो मैं आपके साथ आज अपनी शॉपिंग शेयर कर देती हूँ जो हम लेके आए हैं। सारी तो मैं शेयर नहीं कर सकती because जो गिफ्टेड आइटम्स हैं वो मैं नहीं दिखा सकती अभी से, और जो बाकी चीज़ें हैं मेघा की वो मैं आपको दिखा देती हूँ।
तो गाइज़ हमने दो टोरिंग्स लिए थे, मैं आपको दोनों दिखा रही हूँ। तो ये मेघा ने अपने लिए लिए थे, कुछ इस तरीके से हैं ये।
तो गाइज़ ये हमने पायल ली थी, मेघा को इस तरीके से छोटी छोटी पतली पतली पायल लेनी थी, तो ये ली उसने। तो गाइज़ हमने ये तीन क्लेचर्स लिए थे। तो गाइज़ इसी के साथ हमने ये हेयर पिन्स लिए थे। ये ना मुझे बहुत प्रिटी लगती है, बहुत ज़्यादा। और गाइज़ मेघा ने ये अपने लिए बो लिया है, उसको ये बहुत अच्छा लग रहा था। तो गाइज़ हमने लिए हैं ये दो बेडशीट। तो एक इस तरीका का पैटर्न है ग्रे एंड वाइट में, और एक ये ब्लू कलर का फ्लावर वाला पैटर्न है। तो ये दोनों बेडशीट्स ली थी हमने। एक बेडशीट हमने ये वाली ली है जो कि हैवी वाली बेडशीट्स होती है ना, तो दो हमने नॉर्मल ली हैं, दो हमने हैवी वाली बेडशीट्स ली हैं, तो उसमें एक ये पैटर्न लिया है। तो गाइस सेकंड बेडशीट ये है, इसमें बेड कवर है और ये इस तरीके से है पूरी बेडशीट। तो ये पीच कलर में है, तो चारों ही डिफरेंट कलर की हैं। तो गाइज़ ये है एसी क्विल्ट जो हमने लिया है और मुझे ये बहुत सुंदर लग रहा था, बट ना मेघा को कम पसंद आ रहा था, बट मेरे को बहुत सुंदर लग रहा था क्योंकि इसके साथ ना देखो बहुत सारे कलर्स हैं इसमें, तो आप किसी भी कलर की बेडशीट बिछाओगे ना तो उसके ऊपर ये जाएगा।
तो गाइज़ ये थी हमारी शॉपिंग जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। आई होप आपको पसंद आई होगी। सारी शॉपिंग तो नहीं दिखाई क्योंकि कुछ जो तीन ड्रेसेस थी वो हमने भाइयों के लिए लिए। बेसिकली जो मेरे दो बुआ के बेटे हैं उनके लिए ड्रेसेस ली हैं और एक ड्रेस ली है अव्युग के लिए, वो हमने ग्रूम साइड से ली थी। मतलब हमारे में एक रस्म होती है कि जब लड़की की विदाई होती है तो उसमें उसके भाई जो है उसके साथ जाते हैं उसको छोड़ने के लिए, तो वहाँ से उसको गिफ्ट में कपड़े मिलते हैं। तो वो रस्म के लिए हमने मतलब उन्होंने हमको बोला था कि आप ले लो बिकॉज साइज़ का इशू भी रहेगा और प्लस अगर कुछ चेंज करना होगा तो फिर वो भी इशू रहेगा। तो वो मैं अभी शेयर नहीं कर सकती क्योंकि वो किसी और के गिफ्ट्स हैं। तो चलिए फिर आज का vlog यहीं पे एंड करते हैं। कल के vlog में देखते हैं कि क्या करते हैं हम लोग, शॉपिंग करते हैं या घर पे रेस्ट करते हैं। वैसे मेघा को थोड़ा फीवर फीवर फील हो रहा है तो हो सकता है कल हम कहीं ना जाएं। और मैंने इसको बोला था आज भी कि तुम मत चल, मैं सारे काम कराऊंगी, बट मैडम जी को जाना था तो ठीक है, अब इंजॉय करें अपना फीवर।
तो गाइस देखो ये मरी पड़ी है और हमने चूड़ा भी ले लिया है, यो तो चूड़ा भी ले चुके हैं हम लोग। और ये फीवर में है तो जल्दी से ठीक हो जाएगी, दवाई मैंने इसे दे दी है अभी थोड़ी देर पहले। तो चलो फिर bye, good night, good night कर दो।